तो कभी जो कर्बनी दिखी प्रियंका चोपड़ा की नौ सबसे वाहिया ड्रेसेज आई जानते हैं इन ड्रेसेज के बारे में नमबर एक हवा का गुबारा कुछ समय पहले प्रियंका ने अपने सोचल मीडिया अकाउंट पर बलून ड्रेस वाली एक फोटो को शेर किया था बिना स्लीवस वाली ये ड्रेस बाल शेप कॉस्ट्यूम थी इसे दूर से देखने पर ऐसा लग रहा था मानो प्रियंका हवा का गुबारा बन गई हो तब प्रियंका के इस आउटफिट को बहुत ज्यादा ट्रोल किया गया था इस ड्रेस के साथ उन्होंने अपने बालों को बांदे रखा और पैरों में ब्लैक रंग के स्टॉकिंग स्पैने हुए हैं इस ड्रेस को देखकर ऐसा लग रहा है जैसे प्रियंका ने अपने उपर एक बॉल रख रखी है प्रेंका के एस्क्वेर की ओर्वी ड्रेस की तुलना पठाखों और गर्म हवा के गुबारे में पठाखा मचली के प्रकारों से की गई है नमबर दो बिना बटन वाली महंगी ड्रेस प्रियंका के एस वाइट टॉप रिवीलिंग ड्रेस ने भी सोशल मीडिया पर धूम मचा दी थी लोगों ने उनके इस चॉइस की खुब आलोश न की थी कई लोगों ने उन्हें संसकार के लेक्चर जाड़ दिये थे हाला कि कोई सितारे एक्टरस के सपोर्ट में भी उत्रे थे लेकिन इनके फॉलोवर्स ने प्रियंका चोपड़ा पर बहुत सारे गंदे गंदे कॉमेंट किये जिससे इनको काफी शर्मिंदा होना पड़ा नमबर तीन ड्रॉंग काट प्रियंका की ये ब्लू कलर की ड्रेस काफी अची है लेकिन प्रियंका की इस ब्लू ड्रेस में डिजाइनर ने बहुत ही गलत जगह कट लगाए है आज कल फटी जेंज का फैशन जरूर चल रहा है लेकिन टॉप में ऐसी जगह कट लगाना बड़ा ही अजीब है जैसा कि आप प्रियंका की इस ब्लू कलर वाली ड्रेस को देख सकते हैं वैसे प्रियंका के फैंस तक को ये ड्रेस पसंद नहीं आई थी इस ड्रेस के लिए लोगों ने प्रियंका को काफी ज्यादा ट्रोल किया था नमबर चार मेरा नाम जोकर प्रियंका की ये ड्रेस और इस लुक को कोई भला कैसे भूल सकता है एक्टरस अपने पती संग इस ड्रेस को पहन रेट कारपेट पर वॉक करती हुई नजर आई थी उनका ये लोग सामने आने के बाद सोचल मीडिया पर इसे लेकर बहुत मीम्स बने थे उनका ड्रेस तो काफी अच्छा था लेकिन मेकप ज्यादा होने के कारण वो ड्रेस उन पर जोकर जैसी लग रही थी उस ड्रेस को लेकर लोगों ने काफी मजे लिये और प्रियंका को काफी कुछ भला भुरा कह डाला नमबर पाँच रॉंग चॉइस प्रियंका की इस ब्लैक ड्रेस को लोगों ने रॉंग चॉइस करार दिया था उनका कहना था कि प्रियंका इस तरह की आउटफिट का सेलेक्शन कैसे कर सकती है जिसमें उनके पैरों के साथ और भी बहुत कुछ दिखता हो उस ड्रेस को पहनने के बाद लोगों ने प्रियंका चॉपडा के ऊपर बहुत ही गंदे कॉमेंट्स करने शुरू कर दिये नमबर छे म्यूजियम की मूर्ती प्रियंका की ये महरून ड्रेस बहुत ही भारी थी खास कर उन्होंने सिर पर जो हैवी चीज पहनी थी उसमें खोद प्रियंका भी आसाहज लग रही थी उन्हें देख ऐसा लगा मानोवे म्यूजियम की कोई मूर्ती हो प्रियंका चोपडा की इस फोटो को लेकर भी उनके फॉलोवर्स ने बहुती गलत कॉमेंट किये जिससे प्रियंका चोपडा को काफी बुरा लगा था क्योंकि हर बार की तरह प्रियंका चोपडा को लोगोंने खरी खोटी सुनाई थी प्रियंका की इस गहरे रंग की ड्रेस में इस तरह के कट और कर्व थे कि उन्हें देख ऐसा लगा मानों उन्होंने कोई कपड़ा लपेट लिया हो फैंस ने इसे फटीचर स्टाइल बताया था उनकी वो ड्रेस हर जगे से कटी फटी नजर आ रही थी जिसके बाद सोशल मीडिया पर उनको काफी ज्यादा ट्रोल किया गया था प्रियंका ने एक बार वाइट टॉप और ब्लेक स्कर्ट पहने स्टेज पर एक इंटर्वी दिया था और माइक से गाना भी गया था हाला कि उनका स्कर्ट का कपड़ा लाइट्स पढ़ते ही ट्रांस्पेरेंट हो गया था जिससे अंदर का सब कुछ नजर आ रहा था आप लोग उनकी ड्रेस को देख सकते हैं ऐसे में उन्हें बहुत ही ज्यादा ट्रोल किया गया था प्रियंका चोपडा ने अपने पती निक जोनस के साथ इस बार कुछ अलग ही डिजाइन की ड्रेस पहनी थी इस पर सोचल मीडिया यूजर्स ने उनसे पूछा था कि कौन सा फैशन है ब्लैक कलर की इस ड्रेस में जो डिजाइन है उसमें कुछ फैंस में ये भी कहा था कि वे इस तरह के वाईयात कपड़े कहां से लाती है जिससे लोगों ने प्रियंका चोपडा के बारे में काफी बहला बुरा कहा था मैटगाला 2017 में प्रियंका चोपडा टॉटिला रंग ट्रेंड कोट में नजर आई थी इस आउटफिट में सब कुछ एकदम बढ़िया था लेकिन मैडम के ट्रेंड कोट के साथ अटेच लांग ट्रेल की लंबाई इतनी ज्यादा थी कि वो वहां मौझूद लोगों के लिए पिंक कार्पेट का काम असानी से कर रहा था जिसके बाद लोगों ने सोचल मीडिया पर खूब ट्रोल किया तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें कॉमेट करके बताएं कि आपको प्रियंका की सबसे वाहियाद ड्रेस कौन सी लगी